हावड़ा ब्रिज अपनी बनावट और खूबसूरती के लिए भारत समेत दुनिया भर में मशहूर है। यह हावड़ा में हुगली नदी पर बना हुआ है, लेकिन क्या आप हावड़ा ब्रिज का इतिहास जानते हैं? हावड़ा ब्रिज को बनाने का काम ब्रिटिश सरकार ने 1936 में शुरू किया था, लेकिन यह ब्रिज 1942 में जाकर पूरा हुआ। हालांकि अब तक इसे आम लोगों के लिए खोला नहीं गया था। हावड़ा ब्रिज को 3 फरवरी 1943 को आम लोगों के लिए खोल दिया गया, लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी कि आज तक हावड़ा ब्रिज का उद्घाटन नहीं किया गया। हावड़ा ब्रिज को बनाने में 26,000 टन स्टील का इस्तेमाल हुआ था, जिसमें 23,000 टन टिस्काल स्टील की सप्लाई टाटा स्टील ने की थी। इसके निर्माण का श्रेय टाटा स्टील और बीबीजे कंस्ट्रक्शन कंपनी लिमिटेड के कामगारों को दिया जाता है। हालांकि हावड़ा ब्रिज को बनाना आसान नहीं था, लेकिन टाटा स्टील और बीबीजे कंस्ट्रक्शन कंपनी लिमिटेड के कामगारों ने तमाम बाधाओं के बावजूद निर्माण कार्य पूरा किया। आपको जानकर हैरानी होगी कि पूरा हावड़ा ब्रिज हुगली नदी के दोनों किनारों पर बने 280 फीट ऊंचे दो पिलरों पर टिका हुआ है। दोनों पिलरों के बीच की दूरी डेढ़ हजार फीट है। क्या आप जानते हैं, द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान दिसंबर 1942 में एक बम हावड़ा ब्रिज से महज कुछ दूरी पर गिरा था, लेकिन गनीमत रही कि ब्रिज को नुकसान नहीं पहुंचा। बताते चलें कि भारत सरकार ने नोबेल प्राइज विजेता रविंद्रनाथ टैगोर के नाम पर हावड़ा ब्रिज का नामकरण साल 1965 में रविंद्र सेतु कर दिया। आज हावड़ा ब्रिज की गिनती दुनिया के सबसे मशहूर ब्रिजों में होती है। इस ब्रिज की खूबसूरती देखते ही बनती है। हावड़ा ब्रिज को बने बयासी सालों से अधिक का वक्त हो गया है, लेकिन आज तक इसकी खूबसूरती बरकरार है। यदि आपको यह जानकारी उपयोगी लगती है तो आप इसे कम से कम पाँच ऐसे ग्रुप में डालें जिनमें आप एक्टिव हैं, ताकि दूसरों को भी इस जानकारी का लाभ मिल सके।